एंड एक्वी स्पेस्थर होर्जोंटल लाइन्स एंड एन क्या ए नंबर अफ वाटिकल लाइन्स ठीक है तो अब एक्ते हैं तो अगर मैंने ऐसे लाइन डॉकर तो यह मेरी पहली वर्टिकल लाइन होगी, है न, then मेरे पास में second वर्टिकल लाइन होगी, ऐसे ही, है न, then third वर्टिकल लाइन होगी, है न, फिर ऐसे ही fourth वर्टिकल लाइन होगी, ऐसे करते करते हैं हमारे पास पर total कितनी वर्टिकल लाइ गिवने n vertical lines है second horizontal line होगी third horizontal line होगी ऐसे अगर मैं देखंवगा है तो ऊपर क्या होगा हमारे पास में m-1th horizontal line होगी, m-th horizontal line होगी, है ना, अब इसा समझते हैं इस figure को, अब square कैसे कैसे बन सकता है, पहला question ये समझना है, तो अगर मैं देखुँआ, तो यहाँ पर हमारे पास में 1, 2, up to कितनी line है, n, यहाँ पर हमारे पास कितनी है, 1, 2, 3, up to m lines है, तो पहला square मेरा बनेगा, ये, देखेंगे, मैं इसे मार्क करता हूँ color से, सबसे smallest square होगा, मेरे पास में 1 side का, ठीक है, अगर इनके बीच में unit distance, या फिर जो भी distance है, उस side का, फिर दूसरा बनेगा यहाँ पर, इसके just उपार, है न, तो ये बना line 1 और 2 के बीच में, फिर बनेगा 2 और 3 के बीच में, ऐसे ही, इस line में सबसे last बनेगा, m-1 से m के बीच में, तो एक row में मेरे पास कितने बने, m-1 square बने, है न, सुरी, एक column में, अब, अगर हमारे पास में, rows देखनेंगे तो कैसे होगी, अभी कै, अभी से में देखने है, वर्टिक लिए, तो 1 और 2 के बीच में में बना, अब यहाँ पर 2 और 3 के बीच में ही बन सकता है, 3 और 4 के बीच में भी बन सकता है, 4, 5 के बीच में भी बन सकता है, लाश्ट में क्या होगा, n-1 से n के बीच में भी बन सकता है, तो हमारे पास में total किते हो जाएंगे उस case में, यह हो जाएगा, m-1 से लेकर के कहां तक, see, एक line में m-1 और यहाँ पे n-1, तो total किते square बनेंगे, हमारे पास सबसे smallest size के, वो बनेंगे m-1 into n-1, ठीक है, अब क्या करते हैं हम इसको, यहाँ से erase कर देते हैं, ताकि हमें आगे वाला case सब समपाएंगे, ठीक है, तो इससे हम यहाँ से erase कर देते हैं, अब, फिर बनेगा second size का, second size का कैसे बनेगा, कि जब मेरा 1 से start होगा, 3 पे जाएगा, तो यह two size का बना आपकी बार है न, तो यह मेरा first बना, इसका second कैसा बनेगा, 2 से 4 में बनेगा, और ऐसे ही जो मेरा last बनेगा, वो बनेगा, मेरा n-2 से n तक जाने वाला, m-2 से m तक, और इस direction में भी क्या होगा, 1 से 3 तक जाएगा, 2 से 4 तक जाएगा, 3 से 5 तक जाएगा, और ऐसी last में कहाँ जाएगा, n-2 से n तक जाएगा, तो total हमारे पास में two size वाले कितने बनेगे, m-2 किसमें एक column में, और row कितनी हमारे पास में बनेगे ऐसी total, n-2, तो इससे हमीं raise कर देते हैं, clear रखने के लिए, फिर बनेगा यहाप हमारे पास में, यह two size के होगा हमारे पास में, तो आग्या m-2 into n-2, ऐसे अगर मैं देखुआँ तो हमारे पास में, अगर 3 size ही कितने बनेगे, m-3 into n-3, अब last क्या case आएगा मेरे पास में, last case आएगा मेरे पास में, अब हम यह given है कि n बड़ा है m से, तो last case जब अब आएगा हमारे पास में, जब हम m size का square बनेगा, m size का square means, हमारी पूरी की size का square बने जाएगा, ठीक है, है ना, तो एक बनेगा मेरे पास में कहां से कहां तक, 1 से ले करके m तक, फिर दूसरा बनेगा 2 से ले करके m प्लस 1 तक, ठीक है, फिर तीसरा बनेगा 3 से m प्लस 2 तक, ओके, यह तो हमारी क्या होगा ही, height तो पूरी m होगा है, लेकिन ऐसे, अब हम horizontally कित्ते बना सकते हैं, c, तो इस case में क्या होगा हमारे पास में, ऐसे ही क्या होगा, इसके बाद आएगा, m-4 into n-4 and so on, ऐसे चलता रहेगा, और last में कहाएगा मेरे पास में, m-, यहाँ पर क्या होगा, m-1 आ जाएगा, ठीक है, और फिर यहाँ पर क्याएगा मेरे पास में, n-m-1 आ जाएगा, तो total मेरे कित्ते बनेंगे, last में यह लिखावा है, 1 into n-m-1, ठीक है, तो इतने मेरे पास में, total square यहाँ पर बनेंगे, यह क्या लिखावा है मेरे पास में, m-1, n-1, m-2, n-2, and so on,